साउधी अरब में महस चार साल पहले ही महिलाओं की ड्राइविंग करने पर लगे बैन को हुटाये गया था अब यहां की महिलाई बहुत जल्द बुलेट ट्रेन चलाती नजर आएंगी साउधी अरब रेलवेज ने खुद इस बारे में जानकारे दी है इसके साथ ही इस बुलेट ट्रेन के ड्राइवर्स का एक विडियो भी जारी किया है 32 महिलाओं का पहला बैच ट्रेनिंग पूरी कर चुका है इनकी पहली नियुकती मक्का और मदीना के बीच चलने वाली बुलेट ट्रेन में की गई है साउधी अरब रेलवेज के और से जारी किये गए विडियो में महिलाओं अपने पुरुष सहयोगे के साथ नजर आ रही है ये विडियो नए साल के पहले दिन जायरी किया गया है ट्रेनिंग के बाद अब इस बैच में शामिल महिलाओं 453 किलोमेटर लंबी हरमीन हाइस्पीड लाइन पर बुलेट ट्रेन दोडाती नजर आएंगी यही लाइन मक्का और मदीना को जोडती है एक रिपोर्ट की मताबिक 2018 में साउधी अरब में नौकरी कारने वाली महिलाएं केवल 20 प्रतिशत थी 2020 के आखिर में याकडा 33 प्रतिशत हो गया